एक देश ऐसा भी है जहां शादी करने पर सरकार की तरफ से आपको चार लाख बीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। इस देश की सरकार ने हाल ही में यह घोषणा की है कि नई शादीशुदा जोड़े जापान के नवविवाहित सहायता कार्यक्रम में शामिल होकर सरकार के इस स्कीम में अपना नाम दर्ज कराएं और अपनी पात्रता के अनुसार पैसे पाएं। आपको बता दें कि यहाँ की सरकार ये रुपए इसलिए दे रही है ताकि आप अपनी नई शादीशुदा ज़िंदगी को बेहतर बना सकें। यहाँ की सरकार उन लोगों को पैसे देगी जो पैसे की कमी के कारण शादी नहीं कर पाते हैं, क्योंकि इस देश में जन्म दर चिंता का विषय है। यहाँ नए शादीशुदा जोड़ों को अपने जीवन को शुरू करने के लिए चार लाख बीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। आगे और कुछ बताने से पहले आपको बता दें कि इस देश का नाम है जापान, लेकिन यह सहायता स्कीम अप्रैल 2021 से शुरू होगी। दरअसल जापान के लोग देर से शादी करते हैं या अविवाहित रह जाते हैं, तो इसी के लिए देश की सरकार ने जन्म दर पर प्रभाव न पड़े इसे ठीक करने के लिए यहाँ की सरकार यह स्कीम लेकर आई है। जापान की सरकार के मंत्रिमंडल कार्यालय के अनुसार सरकार देश में शादियों की संख्या को बढ़ाने के लिए यह स्कीम चलाएगी और अधिक से अधिक जोड़ों को आर्थिक सहायता प्रदान करेगी। अब इसके कुछ नियम आपको बता देते हैं। तो पति और पत्नी की आयु शादी की पंजीकृत तारीख के अनुसार 40 वर्ष से कम होनी चाहिए और उनकी कुल आय 38 लाख रुपए से कम होनी चाहिए। वे ही इस सहायता कार्यक्रम के पात्र होंगे। 35 साल की आयु के लिए थोड़े अलग नियम हैं। इनकी आय अगर 33 लाख रुपए है तो इन्हें दो लाख दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। दोस्तों आपको बता दें कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पॉपुलेशन और सोसाइटी सिक्योरिटी रिसर्च के एक सर्वे के अनुसार साल 2015 में 29.1% पुरुष और 17.8% महिलाएं जिनकी आयु 25 से 34 वर्ष की है, पैसों की कमी के कारण शादी नहीं कर पाए थे। तो दोस्तों ये रही जानकारी। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर करिएगा।